अब्षा हैो मैं हम कैसे डिश्चा इन काल सकते हैं तर्मो डांस में तर्मो डायदेंट्ब से इन अब में परफ की चीज़ Landing के बूंसरे कोई पूछता है तो फॉर इंपल हमारे παसे कंटेंश है कुछ ऐसे और एक और कंटेंश बना रहे तो इसमें मीork मालो एक ऐसे कुछ रखा हुआ था और इस पर एक पिस्टन रखा हुआ था और यहां पे जो है कुछ इसके इती यह पिस्टन की कुछ एरिया थी और यह जो है यह चेंज हो जा रहा है और यहां पर एक कुछ ऐसा ही और एक शेकंड फॉर अविLA भूंत को नो सही है तो एक श्चांड हां तो यहां पर इसा रां पो पिस्टन रख दीया गया है और इसकी वॉलुम को च्छेंज कर दिया गया है मेरे ख्याल से सही से वॉल्यूम बन पाया है चलो यहां से करते हैं तो यहां पर वॉल्यूम हो गया है इसने पिस्टन यहां पर रख दिया गया और यहां पर अभी भी इसकी एरिया जो है वह ए है ठीक है नाव वाट वाट वैफ टो यहां पर से कुछ हम यहां पर दे देख सकते हैं और ये इसका area है ठीक है और हमसे पूछा जारा है और ये volume जो है ये वो गया कुछ v1 है ठीक है और ये जो ये कुछ v2 है हम से पूछा जारा है delta v क्या होगा तो हम तो normally कह सकते हैं कि v2 minus v1 that's the delta v, but क्या पता कि ये volume दिया ही ना हो ह demain but actually yes यह वोल्यम दिगा ना ओए हमसे पूछ ले कि यह delta V कतना है यह बता हुड है तो और volume हमें यह वाला दिया ही ना हो के वल एक दे दिया हो यह वह भी ना दिया हो बस यह कहbow 됐 चेंज इन हमें वोग्डण कितना होता है transformate हम अंध कॉस्तेट Uhr तो मैं नशर है तो यह बता सबस्राइब है और यहां पर प्रेशर इस versucht अपान एयरा अभी इसका यूज नहीं भट ह би्सका यूज है इसको याद रहे अभी समय दिखते हां थाग्त कि मैंडिम ये हो यहां इसका कहीं न गई यूज होने वाला है देखो हमें पता है कि यह जो है यह कुछ हाइट एच्छ है इसका एडिया यह है तो अगर हमसे कहा जाए कि इसका तुम्हें निकालना है क्या और यह यह नहीं है कि एक सिलेंडर का लाइगे एक स्कॉायर क्यूबडल कंटेनर भी निकालना है तो क्या मैं डल्टा वी एरिया इंटू जितना भी हाइट चला है यानि जो एक्स कहा जा रहा है इसको मैं एक्स डिस्टंस कह दे रहा हूं इंटू एक्स करूंगा तो क्या यहां पे मुझे डल्टा वी में नहीं मिल जाएगा बिलकुल मिल जाएगा तो यहां यह area इसका एक यह तरीका है कि v2-v1 कर लो पट यह विकार यार तुम्हें पता है कि अगर delta v निकालना है चला यह x कुछ है और इसकी area जो है वो कुछ a है तो क्यों न तुम area a into x करके direct delta v निकाल ले रहे हो आसान सा बात है बाई हाँ और यह x को तुम करके निकाल लो और x जो जो डिस्स चला है अब आते हैं बस यह delta v वाला concept हो गया अब main concept है हमारा यह वाला work done निकालना is our main concept तो चलिए अगर work done निकालने की कोशिश करें तो यहां पर work done is equal to f into d cos theta होता है और also हमने देखा pressure is equal to force upon area होता है तो क्या यहां पर force is equal to pressure into area होगा बिलकुल होगा तो मैं यह यहां पर place कर देता हूं तो यहां पर work done बराबर pressure into area into d cos theta वह डी cos theta या d जो भी मालो यह जो है यह यह length है कितना यह चला है यह जो यह length है न यह यह अपना d cos theta तो मैं इसको क्या मैं x मान सकता हूं मैंने माना भी था तो यह x हो गया तो work done बराबर pressure into area into x और यह बताओ area into x हम delta v तो क्या मैं work done बराबर delta v into pressure वह भी कहा का external pressure क्या मैं यह लिख सकता हूं बिलकुल लिख सकता हूं बट यहां पर अभी यह एक अधूरा है यह क्यों अधूरा है क्योंकि यहां पर हम देख सकते हैं जो change हो रहा है वो कुछ इधर का चला है यह कुछ ऐसे चला है उपर नी 180 degree और कि यहां पर कॉस्ट टिटा की कॉस 180 degree जो होता है वो होता है अपना minus 1 तो जब इससे multiply कर डालेंगे तो यहां पर work done बराबर minus p external delta v हो जाएगा ठीक है और हमने यह पड़ा है कि expansion जो होता है वो होता है expansion में delta v जो होती है वो होती है negative sorry positive क्योंकि इसमें volume add हो रहा है वहीं अगर बात करें compression में तो compression में जो है volume कम होती है तो final कम हो जाती है तो यहां पर delta v जो हो जाती है वो negative हो जाती है तो यह बताओ अगर यहां पर expansion होगा तो क्या यहां पर work done negative में ही आएगा बिलकुल वहीं अगर compression हो जाए तो क्या work done यहां पर positive में आएगा बिलकुल आएगा मेरे काल सब समझ गया होंगे हम लोग ठीक है अब बात करते हैं की आप वर्क टर निकालना है तीन केसे में पहला केस है constant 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 pressure पर एक मिनट constant pressure पर से परulin से कहीं से केंड जो है वो है अपना वेरी अबल प्रेशर पर अब्रेशर यह होता थड़ अपना इसो कॉरीग ले लड़ो कुछ भी दिलिए विसक्री की कुई परोशन नहीं है बस हाँ इसको में पढ़ना है । इसको ये पॉर जानना है लिएसको एक्सेप्शन हमें अब कर कदा में कारेक कॉसरिक इसकंद करना है into x हो जाता है दल्ता veces w झौद वह जाता है ौट हो जाता है और पर चुंहां इस प्रेशर वह सद्सक्र jakieś उसमें जाए डल्ता यरुक्या बडाबर माइनस b proceeding सब्सक्या है मैं स्थेर्नाप कि यहां पर हमेशा चीज होता रहता है तो इसको हम अटाते हैं यहां पर basically और यह किवल constant में ही काम करेगा वहीं work done यहां पर तुम integration करो integration of pdv from v1 to v2 v1 से v2 तक के लिए तुम्हें integrate करना है pressure को और यहां से तुम्हारे पास आ जाएगा क्या variable pressure का value कैसे करने पर तो से integrate करने पर हमें आएगा ठीक है मेरे खास समझ के आइसो कॉरिक में क्या होता है कि volume जो होता है वो वो constant होता है तो जब volume यहां पर constant हो जाएगा तो डल्टा वी की value 0 हो है कि अरे भाई two है बाद में भी two ही है तो two minus two बराबर जीरो ही तो होता है तो जीरो हो जाएगा तो पी external entity बराबर जीरो होगा तो डल्टा सब्सक्राइब बराबर क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा ठीक है नाइस तो हमने यहां पर प्रेशर वर्क डन निकालना सीख लिया है जो नेक्स टाक्ट्चर रहेगा उसमें कुछ अप्लिकेशन करेंगे